अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को 31 से लेकर 65 यानी कि 65 क्वेश्चन कराऊंगी, जो कि मोस्ट VVI Subjective क्वेश्चन है। इसके ठीक पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को 30, 1 से लेकर 30 क्वेश्चन कराई थी मोस्ट VVI। अब इस वीडियो में मैं आप लोगों को 65 क्वेश्चन कराऊंगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective क्वेश्चन है, जो कि आप लोग को एग्जाम में पूछने के चांसेस हैं। ठीक है, अब इसको आप लोग आखिरी वीडियो नहीं समझिएगा, ये पार्ट 2 है। पार्ट 3 जो आएगा, इसका नेक्स्ट वाला वीडियो आएगा ना, वो आप लोगों का आखिरी वीडियो होगा, क्योंकि उसमें मैं आप लोगों को पूरा Subjective कंप्लीट करा दूंगी, पूरा बुक का। ठीक है, तो ये आप लोगों का पार्ट 2 है। पार्ट थर्ड जो आएगा इसके बाद वाला, वो आप लोगों का आखिरी वीडियो होगा। ठीक है, तो चलिए बिना देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं। हर एक एक क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को बताते जाऊंगी और आप लोगों को क्या करना है, हर एक एक क्वेश्चन का आंसर सुनते चलना है, समझते चलना है और याद करते चलना है। तो चलिए बिना देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आप पहले से ही सब्सक्राइब किए हैं तो लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर 31 है कि मजमून के बारे में 5 जुमले लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि मजमून किसे कहते हैं। मजमून जानते हैं ना आप लोग, ए से निबंध, तो ए से मजमून किसे कहते हैं आप लोग को 5 सेंटेंस में लिख देना है। और मैं मजमून किसे कहते हैं बता चुकी हूँ आप लोग, जब चैप्टर पढ़ा रही थी ना उसी वक्त मैं आप लोगों को बताई थी। और अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो इसको बताने में आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी, लिखने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ तक कि मैं लगभग चैप्टर का क्वेश्चन आंसर भी करा चुकी हूँ, तो आप लोग क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा, उससे आप लोगों को मालूम चलेगा कि किस तरह लिखा जाता है, लफ्ज़ों को किस तरह सजाया गया है। ठीक है, तो आप लोग क्वेश्चन आंसर का वीडियो ज़रूर देखिएगा। ठीक है, फिलहाल आप लोग समझिए मजमून के बारे में 5 जुमले कैसे लिखे। देखिए लिखिएगा, मजमून नस्र की एक किस्म है और मजमून की रिवायत सर सैयद अहमद ख़ां से ही चली आ रही है। यानी कि ये जो मजमून ऐसे लिखने की जो रिवायत है ये सर सैयद अहमद ख़ां से ही चला आ रहा है। ठीक है, सर सैयद अहमद ख़ां से ही शुरुआत हुआ है मजमून लिखने का। ठीक है, और मजमून में किसी भी मौजू पर सैर हासिल बहस की जाती है। ठीक है, मौजू यानी कि किसी भी टॉपिक पर सैर हासिल बहस की जाती है। आप जिस भी टॉपिक पर, जिस भी मौजू पर आप मजमून लिखते हैं ना, तो उस टॉपिक के बारे में आप लोग पूरी जानकारी दे देते हैं कि वो क्या है, उसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, वो किस किस तरह से काम करता है, मतलब हर चीज़ उस मौजू के बारे में आ, मतलब सैर हासिल बहस करते हैं और उसके बारे में पूरी जानकारी लिख कर दे देते हैं, उसी को बोलते हैं हम लोग मजमून। ठीक है, तो जिस तरह मैं आप लोग को बताई, बस इसको लफ्ज़ों को आप लोग को सजा कर लिख देना है, बात ख़त्म हो गया। ठीक है, और एक और चीज़, आप लोग का कमेंट आ रहा था कि 5 नंबर वाला Subjective क्वेश्चन कराइए। देखिए मैं जितना भी क्वेश्चन करा रही हूँ ना, जितना भी Subjective क्वेश्चन करा रही हूँ इसमें 2 नंबर वाला भी है, 3 नंबर वाला भी है और 5 नंबर वाला भी है। तो अगर आप इन सभी Subjective क्वेश्चन पर कमांड कर लेते हैं, हर एक एक क्वेश्चन का आंसर याद कर लेते हैं, तो आप चाहे 2 नंबर का पूछे, चाहे 3 नंबर का पूछे, चाहे 5 नंबर का पूछे, आप लोग धड़ाधड़ लिख कर आ जाएंगे। ठीक है, तो आप लोग ये मत समझिए कि ये 2 नंबर वाला है तो इसको अच्छा से याद नहीं करेंगे, ये 5 नंबर वाला है तो इसको थोड़ा अच्छा से याद करेंगे। जितना भी मैं करा रही हूँ इसमें 2 नंबर, 3 नंबर, 5 नंबर सभी क्वेश्चन है, सभी Subjective क्वेश्चन है, सब कुछ मिक्स है। ठीक है, तो आप लोगों को हर एक एक क्वेश्चन का आंसर याद होना चाहिए। ठीक, चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिए, डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने किस मदरसे से कहाँ तक तालीम हासिल की? तो डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है ये मदरसा शमसुल हुदा से अपनी तालीम हासिल की और कहाँ तक, तो दर्जा एमए तक, एमए तक इन्होंने पढ़ाई की थी। बस बात ख़त्म। आगे बढ़िए, डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किस कॉलेज से किया? तो डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है अपनी मुलाजमत यानी कि अपनी जॉब की शुरुआत जो है वो पटना कॉलेज से किए थे। सबसे पहले उन्होंने पटना कॉलेज में जॉब की थी। ठीक, देखिए भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो भीमराव अंबेडकर की पैदाइश आप लोगों को मालूम होना चाहिए, इतना महान इंसान की पैदाइश तो आप लोगों को मालूम होना ही चाहिए। देखिए भीमराव अंबेडकर की पैदाइश हुई थी 1891 ईस्वी को महू सेंट्रल इंडिया में। बात खत्म। आगे बढ़िए, भीमराव अंबेडकर के वालिदीन का नाम क्या था? तो भीमराव अंबेडकर के वालिदीन यानी कि उनके माता और पिता, अब्बू अम्मी का नाम बताना है। देखिए वालिद यानी कि पिता अब्बू और वालिदा यानी कि माँ अम्मी। ठीक है, अब जब दोनों को एक साथ बोलना होता है ना तो हम लोग बोलते हैं वालिदीन। ठीक है, तो भीमराव अंबेडकर के वालिदीन यानी कि उनके अब्बू अम्मी का दोनों जन का नाम बताना है। तो उनके वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था रामजी मालोजी सकपाल और उनकी माँ का नाम था भीमबाई। ठीक है, वालिदा का क्या नाम था? भीमबाई। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। अब देखिए अगला क्वेश्चन, भीमराव की शादी किस उम्र में और किससे हुई? तो भीमराव की शादी 14 साल की उम्र में रामाबाई नाम की लड़की से हुई। हो गया आप लोगों का आंसर। आगे देखिए, स्कूल में भीमराव के साथ तुलबा और असातिज़ा का सुलूक कैसा था? यानी कि जब भीमराव अंबेडकर स्कूल जाते थे पढ़ने के लिए बचपन में, तो स्कूल में जो है ना उनके दोस्त जितने भी वहाँ के स्टूडेंट थे और वहाँ के जो असातिज़ा यानी कि टीचर थे उनके साथ कैसा सुलूक करते थे? तो देखिए भीमराव अंबेडकर जो है जिस स्कूल में जाते थे वो सरकारी स्कूल था और एक सरकारी स्कूल होने के बावजूद भी भीमराव के साथ भेदभाव किया जाता था। वहाँ के जितने भी स्टूडेंट थे, भीमराव के जितने भी दोस्त थे वो मतलब भीमराव के साथ भेदभाव किया करते थे। ठीक है, जैसे कि भीमराव जो है ना वो अछूत खानदान से बिलोंग करते थे, तो इसीलिए वहाँ के जितने भी स्टूडेंट थे वो भीमराव से भेदभाव किया करते थे। और सिर्फ स्टूडेंट ही नहीं, वहाँ के जितने भी टीचर थे, टीचर भी जो है ना भीमराव को आ, मतलब हकारत की नज़रों से, नीची नज़रों से देखा करते थे। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे देखिए, भीमराव का ख़ानदान मुंबई जाकर क्यों बस गया? तो भीमराव अंबेडकर के वालिद यानी कि उनके पिताजी, क्या नाम है उनका? रामजी मालोजी सकपाल। तो भीमराव के जो वालिद रहते हैं रामजी मालोजी सकपाल, वो जिस जगह पर रहते हैं, अभी मुंबई आने से पहले वो सितारा नाम के जगह पर, मतलब उनका ख़ानदान भीम भीमराव का ख़ानदान रहता था, ठीक है। तो वही सितारा में जो है ना भीमराव के वालिद एक फ़ौजी स्कूल में उस्ताद के उस्ताद की मुलाजमत किया करते थे, यानी कि एक फ़ौजी स्कूल में टीचर का जॉब किया करते थे, टीचर थे। लेकिन कुछ सालों के बाद जो है रामजी मालोजी की ये जो टीचर की जॉब थी वो ख़त्म हो गई और फिर रामजी मालोजी मतलब ये फ़ैसला लिए कि उनका जितना भी ख़ानदान है वो मुंबई जा चला जाए, ठीक है। और जितने भी मतलब जो भीमराव अंबेडकर के वालिद थे रामजी मालोजी सकपाल, वो क्या किए, अपने पूरे फैमिली को मुंबई लेकर चले गए और मुंबई जाकर ही वो बस गए। बस बात ख़त्म, इतना ही तो है। चलिए आगे बढ़िए। लुत्फुर रहमान की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो लुत्फुर रहमान की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को छपरा ज़िला के बुनियारपुर गांव में। बात ख़त्म। आगे बढ़िए। लुत्फुर रहमान के किसी दो किताबों का नाम लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को लुत्फुर रहमान के किसी दो किताब का नाम बता देना है। तो इनकी दो किताबों का नाम है, पहला का नाम है सनम आशना और दूसरा का नाम है शहर वफा। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। चलिए आगे बढ़िए। देखिए आगा हशर के किसी एक ड्रामा का नाम लिखिए। अब यहाँ पर आगा हशर का लिखा हुआ कोई एक ड्रामा का नाम बता देना है। आगा हशर की लिखी हुई एक ड्रामा का नाम है रुस्तम व सोहराब। हो गया आप लोगों का आंसर, ठीक है। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 42 कि तनकीद के बारे में पांच जुमले लिखिए। देखिए तनकीद जो लफ्ज़ है ये नक़द से बना है, जिसका मानी होता है खरे खोटे की परख करना, ठीक है। अगर कोई शायर या फिर कोई राइटर कुछ लिखा है, चाहे वो अफसाना लिखा है, नावल लिखा है, कुछ भी लिखा है, मजमून लिखा है, जो कुछ भी लिखा है, उसमें क्या सही है, क्या गलत है, क्या अच्छाइयाँ है, क्या बुराइयाँ है, यही लिख कर आप लोगों को बता देना ही क्या कहलाता है, तनकीद कहलाता है। मतलब खरे खोटे की पहचान करना है कि अगर कोई राइटर कुछ लिखा है तो उसमें क्या गलती है और क्या सही है, इसको लिख कर बता देना ही क्या कहलाता है, तनकीद। और जब तनकीद लिखा जाता है, ठीक है, खरे खोटे की पहचान की जाती है, अच्छाई और बुराई बताई जाती है लिखकर, तो तनकीद लिखने को तनकीद निगारी कहते हैं और जो इंसान तनकीद लिखता है उसे कहते हैं तनकीद निगार, ठीक। चलिए आगे बढ़िए। ड्रामा की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। तो जो ड्रामा है ना, ये भी किस्सा कहानी की ही एक सिन्फ है। जिस तरह किस्सा और कहानी अफसाना लिखा जाता है, बिल्कुल उसी तरह ड्रामा भी लिखा जाता है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि जो आप लोग अफसाना लिखते हैं उसको लिख कर बयान किया जाता है और ड्रामा जो है वो स्टेज पर दिखा कर बयान किया जाता है, ठीक है। लेकिन दोनों में कहानी ही होता है, ठीक है। ड्रामा में स्टेज लाजमी अंसुर होता है, ठीक है। स्टेज के बिना आप ड्रामा दिखा ही नहीं सकते, ठीक है। तो आप लोगों को किस्सा और कहानी एक अलग चीज़ है, उसको लिख कर बयान किया जाता है, लेकिन ड्रामा में आप लोगों को स्टेज दिखेगा, ठीक है, कैरेक्टर दिखेगा कि उसमें कौन कौन से किरदार रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है। तो ड्रामा जो है ना वो आप लोग स्टेज पर देखते हैं, स्पष्ट रूप से आप लोग देख पाते हैं। अब मैं जो कुछ भी बोली उसको सजा कर लिख देना है आप लोगों को। और वैसे भी मैं आप लोगों को सभी चैप्टर, लगभग चैप्टर को वन बाई वन चैप्टर कर करके क्वेश्चन आंसर करा चुकी हूँ। तो अगर आप लोग क्वेश्चन आंसर का वीडियो देख लेते हैं ना तो वहाँ से आप लोग को एक तरह से अनुमान लग जाएगा कि किस तरह लिखा जाता है, ठीक है, लफ्ज़ों को किस तरह सजा कर लिखा जाता है। तो क्वेश्चन आंसर का वीडियो आप लोग ज़रूर देखिएगा, ठीक है। फिलहाल अभी आप लोग ड्रामा का मुख्तसर तारीफ़ अपने हिसाब से लफ्ज़ों को सजा कर लिखेंगे, ठीक है। आगे देखिए, आगा हशर कश्मीरी की ड्रामा निगारी पर पांच जुमले लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को आगा हशर कश्मीरी की ड्रामा निगारी पर वो किस तरह के ड्रामा लिखा करते हैं आगा हशर कश्मीरी, यही आप लोगों को बताना है पाँच ही सेंटेंस में। तो ये कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। आगा हशर कश्मीरी को ना उर्दू ड्रामा निगारी में इनको शेक्सपियर कहा जाता है। जितने भी लोग हैं, ठीक है, आगा हशर कश्मीरी को उर्दू ड्रामा निगारी का शेक्सपियर कहते हैं। और इतने अच्छे तरीके से ये ड्रामा लिखते हैं, अपने किरदार को इतने अच्छे तरीके से पेश करते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इनकी खूबी थी जिसकी वजह से जो है ना पूरे लोग, जितने भी लोग थे वो आगा हशर कश्मीरी को शेक्सपियर कहने लगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है, बात ख़त्म। आगे बढ़िए, इस्म की तारीफ़ कीजिए और उसका अक़साम बयान कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि इस्म किसे कहते हैं और उसकी कितनी किस्में हैं। तो इस्म को हिंदी में बोलते हैं संज्ञा और इंग्लिश में बोलते हैं नाउन। जी बिल्कुल, अब आप लोगों को याद हो गया होगा कि मतलब किसे कहते हैं इस्म, ठीक है। आप लोग बचपन में याद किए होंगे नहीं, noun is the name of person, place और थिंग। जो संज्ञा है किसी भी व्यक्ति, स्थान, जानवर या फिर किसी भी चीज़ के नाम को कहते हैं, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। तो उसी तरह उर्दू में क्या होता है, इस्म होता है। किसी भी, ठीक है, किसी भी शख्स, किसी भी जगह या फिर किसी भी चीज़ के नाम को हम लोग क्या कहते हैं, इस्म कहते हैं। इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उसका कोई ना कोई एक नाम ज़रूर होगा। जैसे कि ये मार्कर, ये आप लोगों का बोर्ड है, ठीक है, उसके बाद से ये कैमरा, टेबल वगैरह, घर, जितना भी इस दुनिया में जितने भी चीज़ें हैं उनका एक ना एक नाम ज़रूर होगा। तो जितने भी नाम है ना उसी को बोला जाता है इस्म, ठीक है। और उर्दू में इस्म की मानी के लिहाज से, मानी के लिहाज से है ना दो किस्में हैं, एक है इस्म मारफा और दूसरा है इस्म नकरा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोग का मानी के लिहाज से दो किस्में। हालांकि ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है और उर्दू ग्रामर तो मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, देखिएगा उर्दू ग्रामर के नाम से प्लेलिस्ट सेव है, वहाँ से आप लोग जाकर इस्म के बारे में और बेहतर तरीके से जानकारी ले सकते हैं, क्योंकि इस्म से क्वेश्चन उठाता है आप लोग को, ए, मतलब एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछता है इस्म से। उर्दू ग्रामर इस्म की कितनी किस्में, या फिर पूछ देगा इस्म मारफा किसे कहते हैं, इस्म नकरा किसे कहते हैं। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ यही पूछेगा कि इस्म की तारीफ़ कीजिए, इस तरह से भी पूछ सकता है इस्म मारफा किसे कहते हैं, इस्म नकरा किसे कहते हैं, इस्म मारफा की कितनी किस्में हैं, या फिर इस्म मजहूल किसे कहते हैं, ये जितना भी है ना इस्म वगैरह, मैं सारे सारा चीज़ आप लोग को उर्दू ग्रामर में पढ़ा चुकी हूँ। तो एक बार जाकर आप लोग उर्दू ग्रामर को पढ़ लीजिएगा, बहुत हेल्प होगी आप लोगों को। ठीक है, आगे बढ़िए। देखिए आर्यभट्ट की जाय पैदाइश और तारीख़ पैदाइश पर रोशनी डालिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि आर्यभट्ट की जाय पैदाइश यानी कि वो किस जगह पर पैदा हुए और उनकी तारीख पैदाइश यानी कि वो किस तारीख को पैदा हुए। ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए आर्यभट्ट की तारीख पैदाइश और जाय पैदाइश का पता लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था, लेकिन पता लगाया गया तो हम लोगों को मालूम चला कि आर्यभट्ट की जो पैदाइश है वो बिहार के पटना के मगरिब में खगोल नाम के जगह पर हुई है और कब, तो चार सौ बहत्तर ईस्वी को। हो गया आप लोगों का आंसर। आगे देखिए अगला सवाल, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण का मुख्तसर तारीफ पेश कीजिए। अब यहाँ पर आप लोगों को बताना है सूरज ग्रहण यानी कि सोलर इक्लिप्स किसे कहते हैं और चांद ग्रहण यानी कि लूनर इक्लिप्स किसे कहते हैं। तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा भी चुकी हूँ जब चैप्टर पढ़ा रही थी तभी, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दे रही हूँ। जब सूरज और पृथ्वी के बीच चांद टपक पड़ता है, बीच में चांद टपक जाता है और चांद जो है वो सूरज से आने वाली किरणों को ढक लेता है और चांद की परछाई जो है वो पृथ्वी पर पड़ने लगती है, उसी को बोला जाता है सूरज ग्रहण यानी कि सोलर इक्लिप्स। अब सुनिए चांद ग्रहण किसे कहते हैं। चांद ग्रहण जब सूरज और चांद के बीच में पृथ्वी टपक पड़ता है, ठीक है। अब पृथ्वी क्या करेगा, सूरज से आने वाली किरणों को ढक लेगा और पृथ्वी की परछाई चांद पर पड़ने लगेगी, उसी को बोला जाता है चांद ग्रहण यानी कि लूनर इक्लिप्स। समझ में आया? अब आगे बढ़िए, देखिए क्वेश्चन नंबर 48 है कि 2009 ईस्वी के सूरज ग्रहण की अहमियत बयान कीजिए। अब यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि 2009 में जो सूरज ग्रहण लगा था उसकी क्या अहमियत है, क्या खासियत है। तो देखिए 2009 में जो सूरज ग्रहण लगने वाला था वो सूरज ग्रहण मतलब 100 सालों में एक बार लगता है, बहुत ही अहम होता है और बहुत ही बड़ा सूरज ग्रहण होता है। और जब ये 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला था तो एक अमेरिका के वैज्ञानिक थे जिनका नाम था जे एंडरसन, ठीक है, साइंटिस्ट थे जे एंडरसन, और वो इस 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण पर 24 सालों से तहकीकात कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे। और उन्होंने रिसर्च कर कर बताया कि जो 2009 ईस्वी में सूरज ग्रहण लगेगा वो मतलब सबसे बड़ा सूरज ग्रहण होगा और ऐसा सूरज ग्रहण 100 सालों में एक ही बार लगता है। और इस 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण को देखने के लिए जो सबसे अच्छा जगह है वो है बिहार का तरेगना नाम का जगह, ठीक है। और याद कीजिए तरेगना वही जगह है जहाँ पर जो है ना ये आर्यभट्ट का रिसर्च सेंटर था। तरेगना नाम के जगह पर ही जो है ना आर्यभट्ट अपना रिसर्च सेंटर खोले थे और वहीं से वो तहकीकात रिसर्च किया करते थे। तो जब तरेगना की बात आई तो फिर से आर्यभट्ट का नाम रोशन हो गया, क्योंकि देखिए जहाँ पर मतलब आर्यभट्ट जहाँ रिसर्च सेंटर स्थापित कर कर रिसर्च किया करते थे, वही एक जगह है जहाँ से मतलब सूरज ग्रहण को 2009 के सूरज ग्रहण को बेहतर तरीके से देखा जा सकता है। ठीक है, तो फिर से आर्यभट्ट और तरेगना का नाम रोशन हो गया। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 49 है कि नज़ीर अहमद कब और कहाँ पैदा हुए। तो नज़ीर अहमद की पैदाइश हुई है 1836 ईस्वी को ज़िला बिजनौर के अफजलगढ़ में। हो गया आप लोगों का आंसर। आगे देखिए नज़ीर अहमद के किसी दो नावल का नाम लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को नज़ीर अहमद के किसी दो नॉवेल का नाम बताना है। तो पहला का नाम है तौबतुल नसूह और दूसरा का नाम है रुआए सादका। ठीक है, आगे देखिए अगला सवाल, फहमीदा और हमीदा नसूह की कौन थी? तो जो फहमीदा थी वो नसूह की बीवी थी, बेगम थी, और हमीदा नसूह की बेटी थी। और चैप्टर का क्या नाम है आप लोगों को मालूम है ना, फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू। ठीक है, यानी कि उस चैप्टर में फहमीदा और हमीदा माँ बेटी में गुफ्तगू होता है। तो यहाँ पर आप लोग को मालूम चल गया कि फहमीदा जो रहती है नसूह की वाइफ यानी कि बेगम रहती है और हमीदा जो रहती है वो बेटी रहती है। ठीक, आगे बढ़िए, नज़ीर अहमद के बारे में पांच जुमले लिखिए। यहाँ पर आप लोग को नज़ीर अहमद के बारे में पाँच सेंटेंस में बता देना है। तो इसमें कोई लंबा चौड़ा आप लोग अपने से लफ्ज़ों को सजा कर लिख सकते हैं कि मतलब नज़ीर अहमद की पैदाइश जो है वो अट्ठारह सौ छत्तीस ईस्वी को कब, छः दिसंबर लिख दीजिएगा, पूरा डेट ऑफ बर्थ लिख दीजिएगा, छः दिसंबर अठारह सौ छत्तीस ईस्वी को ज़िला बिजनौर के अफजलगढ़ में नज़ीर अहमद की पैदाइश हुई थी। और इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम था सआदत अली, और सआदत अली अपने पिताजी से ही ये अरबी और फ़ारसी की तालीम लिए थे और ये अपने गांव में ही इब्तदाई तालीम हासिल किए, शुरुआती शिक्षा ली और उसके बाद से आगे की तालीम व तरबियत, आगे की पढ़ाई लिखाई करने के लिए वो दिल्ली चले गए और दिल्ली जाने के बाद वहाँ पर अपनी तालीम व तरबियत मुकम्मल की, पढ़ाई लिखाई पूरी की और उसके बाद से वो मतलब कानपुर में डिप्टी इंस्पेक्टर बन गए और इसीलिए जो है नज़ीर अहमद जो है डिप्टी नज़ीर अहमद के नाम से मशहूर हो गए। ठीक है, तो जो कुछ भी मैं आप लोगों को बताई वो आप लोग लफ्ज़ों को सजा कर लिख लीजिएगा। हो गया आप लोगों का आंसर। आगे देखिए, गालिब के ख़तूत के किसी एक मजमुआ का नाम लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को गालिब, मिर्ज़ा गालिब के एक ख़त का मजमुआ यानी कि लेटर के किताब का नाम बताना है, ख़त के किताब का नाम, तो उसका नाम है उर्दू मुअल्ला। तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। आगे बढ़िए, गालिब कब और कहाँ पैदा हुए? तो मिर्ज़ा गालिब जो है उनकी पैदाइश अपने नानिहाल आगरा में हुई है और कब, तो सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को। और भी जानकारी दे दूं, गालिब के वालिद का नाम था अब्दुल्ला बेग, इनके चचा का नाम था नसरुल्लाह बेग। ठीक है, जब गालिब पाँच साल के थे तो इनके वालिद अब्दुल्ला बेग का इंतकाल हो गया, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए, जिसके बाद से गालिब की जो सरपरस्ती मतलब उनकी देखभाल हुई वो चचा नसरुल्लाह चचा नसरुल्लाह बेग की सरपरस्ती में हुई। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का। मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा जानकारी दे दी, लेकिन इतना याद रखिएगा, शायद काम आ जाए आप लोगों का। ठीक है, आगे बढ़िए, शहबाज की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो शहबाज की पैदाइश जो है अट्ठारह सौ साठ ईस्वी को बिहार के बाढ़ शहर में हुई है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़िए, शहबाज के दो किताबों का नाम लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को शहबाज के किसी दो किताब का नाम बता देना है। तो पहला का नाम है ख़यालात शहबाज और दूसरा का नाम है बाक़ियात शहबाज। दो किताब का नाम और इनके नाम पर ही किताब का नाम है, ठीक है, टाइटल है बाक़ियात शहबाज और ख़यालात शहबाज। दो किताब का नाम याद हो जाएगा आराम से, ठीक है। आगे बढ़िए, मकतूब निगारी की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि मकतूब निगारी किसे कहते हैं। देखिए ये जो मकतूब नाम का लफ्ज़ है ना, ये फ़ारसी ज़ुबान से आया है, ठीक है, फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है मकतूब, जिसको उर्दू ज़ुबान में कहते हैं ख़त। जी, ख़त बोलिए, मकतूब बोलिए या फिर लेटर बोलिए, बात एक ही है, ठीक है। ख़त लिखने को ख़तूत निगारी या ख़तूत नवेसी कहते हैं। बिल्कुल उसी तरह मकतूब लिखने को यानी कि ख़त लेटर लिखने को ही फ़ारसी में क्या कहते हैं, मकतूब निगारी, ठीक। तो यहाँ पर आप लोग को बता देना है कि ख़त किसे कहते हैं। ख़त जो है वो मतलब अपनी दाखिली जज्बात और एहसासात को दूसरे तक लिख कर पहुँचाने का एक ज़रिया है, ठीक है। अपने एहसासात को आप क्या फ़ील कर रहे हैं, अपने ज़ाती ख़यालात, ठीक है, अपने ज़ाती एहसासात को लिख कर दूसरों तक पहुंचा देना या फिर अपने करीबी तक पहुंचा देने का ज़रिया ही क्या कहलाता है, मकतूब कहलाता है, ख़त कहलाता है। और जब ख़त लिखा जाता है तो उसी को बोला जाता है ख़त, ख़तूत निगारी या फिर मकतूब निगारी। बात एक ही है। तो जो कुछ भी मैं आप लोगों को बताई उसको बस आप लोगों को लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़िए, शहबाज अपनी बेटी को जिस बात की तलकीन की है उसे उजागर करें। तो जो शहबाज है अपनी बेटी को ख़त लिखे हैं उसमें जो है ना शुरू शुरू में ये बात बोले हैं कि तुम्हारी अम्मी क्यों नहीं ख़त लिखती, ठीक ठाक तो है ना। और फिर वो अपनी बेटी से बात करने लगते हैं कि तुम अपना सबक याद करो। और देखिए शहबाज जो है अपनी बेटी को यही तलकीन करते हैं, मैं जो हूँ मुहर्रम की छुट्टी में आ रहा हूँ और अगर तुम अपना सबक नहीं सुनाओगी, तुम्हारा सबक याद नहीं रहेगा तो तुमको इनाम नहीं मिलेगा। तो इसीलिए तुम क्या करो, अपना सबक याद करो और अपने माँ बाप का नाम रोशन करो, ठीक है। तो इसी बात की तलकीन जो है शहबाज अपनी बेटी को देते हैं, ठीक है। आगे देखिए, मेहदी अफादी कब और कहाँ पैदा हुए? तो मेहदी अफादी जो है वो अट्ठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी को गोरखपुर में पैदा हुए थे। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़िए, मेहदी अफादी को उर्दू के अलावा किन किन ज़ुबानों में महारत हासिल है? तो मेहदी अफादी को उर्दू के अलावा अंग्रेज़ी और फ़ारसी में, इंग्लिश और फ़ारसी में महारत हासिल है। वो उर्दू के अलावा इंग्लिश और फ़ारसी भी जानते हैं मेहदी अफादी, ठीक है। आगे बढ़िए, मेहदी अफादी की बेगम का नाम क्या था और वह किस नाम से मशहूर हुई? तो मेहदी अफादी के बेगम का नाम था अजीमुन्निसा बेगम और वो बेगम मेहदी के नाम से मशहूर हो गई, फेमस हो गई, ठीक है। आगे बढ़िए, इंटरव्यू लेने वालों के नाम बताइए, कौन कौन लोग जो है वो इंटरव्यू ले रहे हैं? तो दो ही लोग इंटरव्यू ले रहे हैं। पहला का नाम है इस्मत चुगताई और दूसरा का नाम है फैयाज़ रिफ़त। ये दो लोग जो है बेदी से, राजेंद्र सिंह बेदी से इंटरव्यू लेते हैं। तो दोनों का आप लोगों का नाम लिख देना है। अब देखिए अगला सवाल है, सवाल नंबर 63 कि राजेंद्र सिंह बेदी के जाए पैदाइश और तारीख़ पैदाइश बताइए। यहाँ पर आप लोगों को राजेंद्र सिंह बेदी की जाए पैदाइश यानी कि वो किस जगह पर पैदा हुए और तारीख़ पैदाइश यानी कि किस डेट को पैदा हुए, ये आप लोगों को बताना है। तो राजेंद्र सिंह बेदी जो है उनकी पैदाइश 1 सितंबर 1915 ईस्वी को लाहौर में हुई है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आगे बढ़िए, बेदी किन किन दफातर में काम किए? तो राजेंद्र सिंह बेदी जो है सबसे पहले वो पोस्ट ऑफिस में काम किए थे, ठीक है, पोस्ट ऑफिस में काम करते थे और उसके बाद से वो ऑल इंडिया रेडियो में रिलेट हो गए, ऑल इंडिया रेडियो में भी काम करने लगे। और जैसे ही उनका पोस्ट ऑफिस से रिटायरमेंट हुआ, वहाँ से रिटायर हुए, तो वो ऑल ऑल इंडिया रेडियो में ही लग गए और वहीं पर काम करना शुरू कर दिए और वहाँ पर तरक्की करके ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन के वो डायरेक्टर बन गए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग को लिख देना है। आगे बढ़िए, लास्ट क्वेश्चन है कि बेदी और कृष्णचंद्र में पहली मुलाकात कहाँ हुई थी? तो बेदी और कृष्णचंद्र में जो पहली मुलाकात हुई थी वाकई फिल्मी अंदाज में हुई थी, ड्रामाई अंदाज में हुई थी। जैसे फिल्मों में मुलाकात होती है ना, बिल्कुल उसी तरह बेदी और कृष्णचंद्र में मुलाकात हुई थी। सबसे पहले तो बेदी जो है, राजेंद्र सिंह बेदी, वो कृष्णचंद्र के अफसाने कहानी को पढ़ पढ़ कर मुतासर हो गए थे उनसे मिलने के लिए और खूब ढूंढ रहे थे बेदी कृष्णचंद्र को, ठीक है। ढूंढते ढूंढते मतलब उनको कृष्णचंद्र कहीं नहीं मिले और वो एक पंजाब पब्लिक मतलब लाइब्रेरी में गए राजेंद्र सिंह बेदी, क्योंकि राजेंद्र सिंह बेदी को बताया गया था कि पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी में ही आपको कृष्णचंद्र मिलेंगे। तो राजेंद्र सिंह बेदी पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी में गए थे कृष्णचंद्र को से मिलने के लिए और इत्तेफाक से कृष्णचंद्र की नज़र जो है बेदी पर पड़ गई और कृष्णचंद्र राजेंद्र सिंह बेदी से पूछे, क्या तुम राजेंद्र सिंह बेदी हो? और फिर राजेंद्र सिंह बेदी पूछे, क्या आप कृष्णचंद्र हैं? और फिर क्या, दोनों मतलब आपस में गले मिल गए, ठीक है। तो वा, मतलब वाकई ड्रामाई अंदाज में इन दोनों की मुलाकात हुई थी। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टोटल 65 क्वेश्चन कराई। हर एक एक क्वेश्चन पर आप लोग को कमांड कर लेना है, हर एक एक क्वेश्चन का आप लोगों का आंसर याद होना चाहिए। अब आप लोग अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, बहुत जल्द मैं अगला वीडियो अपलोड करूँगी जो कि आप लोग का आखिरी वीडियो होगा Subjective क्वेश्चन का, जिसमें मैं आप लोग को टोटल Subjective क्वेश्चन को कंप्लीट करा ही दूंगी, ठीक है। तो जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो क्या ये वीडियो को अपने पास ही रखेंगे, दूसरों के पास भी शेयर कीजिए और लाइक भी कर दीजिए। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।